हेलो दोस्तों, आज है 23 दिसंबर और दोस्तों आज मेडप्लस के आईपीओ की लिस्टिंग है और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि लिस्टिंग से कुछ देर पहले मेरा वीडियो आ जाएगा। तो दोस्तों 9 बजे मार्केट खुलता है, 10 बजे हमें इसकी बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं, मतलब जो कोई भी आईपीओ होता है उसकी ट्रेडिंग हम 10 बजे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि इसकी लिस्टिंग प्राइस क्या हो सकती है और उसके अलावा बात करेंगे कि लिस्टिंग वाले मतलब आज के दिन हमें क्या स्ट्रेटजी अपनानी है, मतलब इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है या जितना भी हमें लिस्टिंग गेंस मिलता है वो लेकर हमें एग्जिट हो जाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी लिस्टिंग प्राइस क्या हो सकती है। तो दोस्तों इसका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है लगभग सौ रुपये से लेकर एक सौ साठ रुपये के बीच में। कल दोस्तों एक सौ साठ रुपये चल रहा था रात को और कभी सौ एक सौ साठ रुपये बीच में इसकी डिमांड चल रही है क्योंकि मार्केट अभी वॉलेटाइल है, इस कारण इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम में भी हमें काफ़ी गैप देखने को मिल रहा है। सौ से लेकर एक सौ साठ रुपये के बीच में हमें इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम आज की तारीख में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये आईपीओ जो हमें इश्यू हुआ था सात सौ छिन्नू रुपये में, मतलब सेवन नाइन्टी सिक्स रुपये में हमें ये आईपीओ अलॉट हुआ था, मतलब इसका जो शेयर प्राइस है इश्यू प्राइस सात सौ छिन्नू रुपये। अगर दोस्तों सौ रुपये मानते हैं अगर इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम, मतलब इतना अगर लिस्टिंग गेंस मिलता है एक शेयर पर, तो लगभग इसकी जो लिस्टिंग है आठ सौ छिन्नू रुपये के आसपास हो सकती है। और अगर एक सौ साठ रुपये मान लेते हैं तो नौ सौ छप्पन रुपये के आसपास हमें इसकी लिस्टिंग देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों हम इसकी लिस्टिंग मान लेते हैं क्योंकि मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है, तो हम मान लेते हैं कि आठ सौ छिन्नू से लेकर नौ सौ छप्पन रुपये के बीच में हमें इसकी लिस्टिंग देखने को मिल सकती है। और दोस्तों और भी मार्केट अगर नेगेटिव रहता है, मतलब मार्केट खुलने पर हमें थोड़ी बहुत नेगेटिविटी देखने को मिलती है, अगर मार्केट गिर जाता है तो हो सकता है इससे भी कम पर हमें लिस्टिंग देखने को मिले। और बाकी दोस्तों अगर सौ रुपये से लेकर एक सौ साठ रुपये के बीच में अगर लिस्टिंग देखने को मिलती है, मतलब लगभग आठ सौ छिन्नू रुपये से लेकर नौ सौ छप्पन रुपये के बीच में अगर लिस्टिंग देखने को मिलती है, तो लगभग हमें जो लिस्टिंग गेंस मिलेगा एक लॉट पर दो हज़ार रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये के बीच में। दोस्तों वैसे देखा जाए तो जितना मार्केट वॉलेटाइल है उस हिसाब से ग्रे मार्केट का प्रीमियम ठीक ही चल रहा है और लिस्टिंग गेंस भी ठीक ही है, पर वैसे देखा जाए तो लिस्टिंग गेंस हमें काफ़ी कम मिल रहा है। तो दोस्तों अगर हमें इतना लिस्टिंग गेंस मिलता है तो हमें क्या करना चाहिए? दोस्तों उससे पहले मैं थोड़ा बहुत आपको कंपनी के बारे में बता देता हूँ, मतलब इसके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स के बारे में, जिससे क्या है कि आप थोड़ा बहुत डिसीजन ले पाएंगे कि इसको लॉन्ग टर्म के लिए रखना है या लिस्टिंग वाले दिन हमें निकाल लेना चाहिए। तो दोस्तों बात करें इस कंपनी की तो मेडप्लस जो है सेकंड लार्जेस्ट, इंडिया की जो सेकंड लार्जेस्ट फार्मेसी रिटेलर है। फार्मेसी रिटेलर मतलब जो मेडिकल स्टोर्स वगैरह होते हैं उसके अंदर ये सेकंड नंबर पर आता है। तो दोस्तों फर्स्ट नंबर पर आता है अपोलो फार्मेसी, उसके बाद ये सेकंड नंबर पर आता है मेडप्लस। तो दोस्तों जो बड़ी मेजर सिटीज़ हैं जैसे चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद वगैरह हैं, वहाँ पर इसका जो मार्केट शेयर है, मतलब जो फार्मेसी रिटेलर्स जितनी रेवेन्यू जनरेट कर करते हैं उसके अंदर जो इसका मार्केट शेयर लगभग चेन्नई बेंगलोर के अंदर तीस परसेंट का बहुत ही बढ़िया मार्केट शेयर है इसका। तो इसके लिए एक पॉजिटिव बात है। और दूसरी पॉजिटिव बात यह कि इसकी ओमनी चैनल अप्रोच है, मतलब ऑनलाइन हम इसके अंदर ऑर्डर बुक कर सकते हैं, फ़ोन पर ऑर्डर बुक कर सकते हैं, तो इस तरह की ये इसके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है। और दोस्तों जिस फील्ड के अंदर काम कर रही है, मतलब फार्मेसी रिटेल फील्ड के अंदर काम कर रही है, तो उसका स्कोप जो है फ्यूचर के अंदर काफ़ी अच्छा है।
और दोस्तों अभी कोविड की थर्ड वेव की भी बातें चल रही है, मतलब ओमिक्रॉन वायरस की भी बातें चल रही है। तो इस कारण क्या है कि जो इस तरह की अगर न्यूज़ वगैरह आती है तो ऐसी कंपनियों को काफ़ी फ़ायदा होता है। और दोस्तों ये कोरो कोविड के बाद काफ़ी ग्रो किया है इस कंपनी ने, तो ये कंपनी के लिए थोड़ी बहुत पॉजिटिव बातें हो जाती है। फिर दोस्तों थोड़ी बहुत नेगेटिव की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर नेगेटिव्स तो कम है, पर फिर भी हमें ध्यान रखने योग्य है। तो दोस्तों बात करें इसके बिजनेस मॉडल की, तो ये फार्मेसी रिटेलर है और इसको अगर एक्सपेंड करना है, मतलब अपना बिजनेस एक्सपेंड करना है, तो इसको काफ़ी पैसे खर्च करने पड़ते हैं, जिसके कारण क्या है कि इसका जो प्रॉफिट है उस पर भी फर्क पड़ता है, इसके कैश फ्लो पर भी इफेक्ट पड़ता है। और फिर दूसरी बात यह है कि इसको ऑनलाइन और ऑफलाइन काफ़ी कंपटीशन है, मतलब इसके पास जो ऑफलाइन रिटेलर्स हैं, मतलब जो मेडिकल स्टोर वाले हैं, उनसे भी इसको कंपटीशन मिलता है और उसके अलावा ऑनलाइन भी इसको काफ़ी कंपटीशन मिल रहा है। तो दोस्तों जो फार्मेसी रिटेलर्स हैं उनके अंदर जो मार्केट लीडर है 41% शेयर के साथ अपोलो फार्मेसी, और सेकंड नंबर पर आता है मेडप्लस जो कि 21% के साथ सेकंड नंबर पर आता है। और इसके साथ इसको कंपटीशन मिल रहा है टाटा वन एम जी और नेटमेड से, तो इसको कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, ऑफलाइन भी है ऑनलाइन भी काफ़ी कंपटीशन है। तो ये इसके लिए थोड़ी नेगेटिव बात हो जाती है और फ्यूचर में भी इसको काफ़ी कंपटीशन देखने को मिल सकता है। और हालांकि दोस्तों एक पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो इसके फाइनेंशियल काफ़ी अच्छे हैं और इसके अलावा अपने सेगमेंट के अंदर ये पहली कंपनी लिस्ट होने जा रही है, जो कि इसके लिए थोड़ी बहुत पॉजिटिव पॉइंट हो सकते हैं। और इसके दोस्तों वैल्यूएशंस जो है ठीक ठाक हैं, मतलब लिस्टिंग गेंस के ज़्यादा चांसेस नहीं छोड़े हैं, ठीक ठाक चांसेस छोड़े हैं लिस्टिंग गेंस के। तो दोस्तों अब 2 से तीन हज़ार रुपये के बीच में अगर हमें लिस्टिंग गेंस देखने को मिलता है, पर दोस्तों इसका जो H N I interest cost है लगभग एक सौ बारह रुपये के आसपास चल रहा है, तो क्या है कि हमें सेलिंग प्रेशर काफ़ी देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी जो जी एम पी भी है वो एक सौ से लेकर एक सौ साठ रुपये के बीच में चल रहा है। तो इस कारण क्या है काफ़ी कन्फ्यूजन है, मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है, अप्स एंड डाउन्स काफ़ी ज़्यादा है। जैसे मार्केट खुलता है कैसा रिस्पॉन्स मिलता है उसके बाद हमें पता चलेगा। अगर दोस्तों बायर्स ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इसके बाद अगर अच्छी डील्स आती है मार्केट खुलने पर, मार्केट थोड़ा पॉजिटिव रहता है, इसकी ग्रे मार्केट के अंदर डिमांड थोड़ी सी बढ़ जाती है, तो हो सकता है इसकी लिस्टिंग हमें अच्छी देखने को मिले। और बाकी दोस्तों मुझे लगता है एक बार लिस्ट होने के बाद थोड़ा बहुत हमें सेलिंग प्रेशर तो देखने को मिलेगा ही। तो दोस्तों मुझे लगता है जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने सिर्फ लिस्टिंग गेंस के लिए अप्लाई किया है, तो मुझे लगता है अगर वो पूरा प्रॉफिट भी बुक कर लेते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। मतलब उन्हें दो से ढाई हज़ार रुपये के बीच में अगर लिस्टिंग गेंस देखने को मिल जाता है, अगर वो पूरा प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, मतलब पूरे शेयर भी सेल करते हैं, तो दिक्कत वाली बात नहीं है। क्योंकि दोस्तों शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म के अंदर काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स हमें देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे बढ़िया ये स्ट्रेटजी यही रहेगी कि शॉर्ट टर्म के अंदर हम अगर पूरा प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो भी बढ़िया बात है। मतलब दो से ढाई हज़ार रुपये अगर ऐसे वॉलेटाइल मार्केट में हमें मिल जाते हैं तो कोई बुरी बात नहीं है। और फिर दोस्तों जिनका लॉन्ग टर्म के लिए टारगेट है, मतलब जो लॉन्ग टर्म के लिए इसको रखना चाहते हैं, या इसके अलावा ऐसे कुछ लोग हैं जो थोड़े बहुत शेयर रखना चाहते हैं, तो मुझे लगता है 3 से 4 शेयर आप रख लीजिए, बाकी जो 14 शेयर हैं वो बेच सकते हैं आप। और फिर दोस्तों जिनका लॉन्ग टर्म का टारगेट है, तो मैंने आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही बताए। तो मुझे जो लॉन्ग टर्म के हिसाब से लग रहा है ये ठीक ठाक कंपनी लग रही है, मतलब इतनी ज़बरदस्त भी हमें रिटर्न नहीं देगा और इतना ज़्यादा निराश भी नहीं करेगा। तो मतलब ये ठीक ठाक हमें रिटर्न दे सकता है। अगर इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो हमें ठीक ठीक रिटर्न मिल सकते हैं और इसको हमें लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ज़्यादा होल्ड करना पड़ेगा।
और मुझे लगता है मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म के अंदर बात करें तो ठीक ठीक रिटर्न हमें मिल सकते हैं और अप्स एंड डाउन्स हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। अगर आप रखना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो मुझे लगता है थोड़ा ज़्यादा, मतलब लंबी अवधि के लिए थोड़ा आपको रखना पड़ेगा। तो इस कारण क्या है कि अगर आप ज़्यादा लंबा नहीं रखना चाहते, मतलब एक साल डेढ़ साल से ज़्यादा आप नहीं रखना चाहते हैं, तो मुझे लगता है आपको पहले दिन प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। और बाकी दोस्तों आप कोई भी डिसीजन लें तो अपनी रिस्क पर लें, इससे क्या है कि आपका रिस्क काफ़ी कम हो जाएगा। दोस्तों फ्यूचर में मुझे इसकी ग्रोथ के चांसेस तो काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं, पर इसका कंपटीशन भी मुझे काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। और दोस्तों जो इसका फील्ड है, जो इसका सेक्टर है, उसके अंदर जो मार्केट लीडर है वो है अपोलो फार्मेसी। इस कारण भी मुझे थोड़ा रिस्क नज़र आ रहा है। बाकी इसकी डिमांड फ्यूचर के अंदर तो अच्छी ही रहने वाली है। तो दोस्तों मुझे लगता है ये वीडियो देखने के बाद आपका कंफ्यूजन काफ़ी हद तक क्लियर हो गया होगा कि आपको लिस्टिंग डे वाले दिन, मतलब आज के दिन क्या स्ट्रेटेजी अपनानी है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आप लोग क्या स्ट्रेटेजी अपनाने वाले हैं, मतलब इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने वाले हैं या जो भी लिस्टिंग गेन्स मिलता है वो लेकर एग्जिट हो जाने वाले हैं, या आप 3 से 4 शेयर अपने पोर्टफोलियो के अंदर रखने वाले हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और बाकी दोस्तों आप कोई भी डिसीजन लें तो अपनी रिस्क पर लें, इससे क्या है कि आपका रिस्क काफ़ी कम हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो, हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे और भी जानकारी रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।